additional features of structures अब कुछ और अंदर जाते हैं structure में देखते हैं कि क्या-क्या चीज़े हैं इसमें जो value है structure variable की वो आप दूसरे structure को assign कर सकते हैं अगर वो same type है ज़रूरी निये हैं कि copy करें structure element को piece by piece इसलिए हम assignment यूज करेंगे example देता हूँ यहाँ पर आपका एक structure आपने बनाया employee इसमें नाम है age is salary यहाँ पर आपने क्या किया कि इस को initialize कर दिया even को मतलब एक variable बनाया structure variable अब आप क्या कर सकते हैं एक तो आपका piece by piece copy है एक एक करके आपने string copy किया e2 में करना चाह रहे तो even.sanjay को या even.name को आपने e2.name में copy किया तो even.name को e2.name में copy किया अब क्योंकि string copy करने के लिए str cpy function यूज करना पड़ता है जो float है और जो integer है वो direct कर सकते हैं तो even.age, e2.age में चला गया even.age, even.salary even.salary, even.salary में चला गया आप कहते हैं कि नहीं साहब मैं तो एक साथ करना चाहता हूँ तो आप direct e2 का सामान उठाई e3 में डाल देज़ें देखें कितना आसान हो गया अब अगर आप e1,e2,e3 का print करेंगे आपको संजय साहब 30 और 5500.50 ही दिखाई देगा देखें लिए ये बहुत important चीज है जो copy करने की ability है बहुत बढ़िया चीज है क्योंकि आप direct assign कर रहे हैं हम piece by piece भी कर सकते हैं और direct हम इधर से उधर भी transfer कर सकते हैं आप सोचिए अगर ये assignment ना हो तो कितनी मेनत करनी पड़ेगी जो structure है इसको हम nest भी कर सकते हैं इससे हम complex data type create करेंगे आप देखिए आपने structure address मनाया अब आप कह रहे हैं कि हमारे पास एक और structure मनाई है employee उसमें नाम देंगे और उसके अंदर ये address ये जो structure है वो हम यहाँ दे रहे हैं यहने कि आपने कहा कि मैं एक structure बनाऊंगा और एक और structure बनाऊंगा उसके अंदर इस structure को रग दूँआ ये बिल्कुल ही जायज है इसको हम nested structures कहते हैं अब जब हम इस employee का initialization करेंगे तो पहले हम नाम देंगे उसके बाद phone number city pin देखिए ये phone number है city है pin प्रिंट करना है आपको तो सिधा ये e.name कर सकते हैं और जब आप इसको access करना चाहेंगे तो आप दो level पर जाएंगे पहले e लेंगे e.a करेंगे फिर e.a.phone करेंगे e.a.city करेंगे e.a.pin देखिए e.a.city e.a.pin ऐसे करेंगे e.a.phone तो यहाँ पर आपका output इस तरीके से आएगा हमने क्या क्या दो level पर गए क्योंकि हमारा nesting हो गई न nesting मतला एक के अंदर एक आ गया तो बाहर जाने के लिए भी आपको level यूज करना पड़ेगा e.a.pin e.a.city यह आप level पर जा रहे हैं इससे बहुत अंदर तक जा सकते हैं देखें जैसे एक example दे रहा हूं मारूती के engine में के अंदर जो bolt है उसकी large में quantity में जाए गया यह थोड़ा सा अंदर से बाहर के तरफ जा रहे हैं आप nesting है इसमें किसी भी ordinary variable की तरह आप structure variable को भी function में पास कर सकते हैं structure element को भीजने का आपने आए एक structure बनाया तीन यहाँ पर इसके अंदर data dice बना दी अलग-अलग content बना दिये आपने कहा कि मैं एक function बनाऊंगा display मैं एक एक करके इसमें item डालूँगा बीवन कव मैंने initialize कर दिया एक variable बना के structure variable लेटस सी वाइपी के येश्वन तानितकर साहब रहे एक दम-जिरो लन तो हम b1.nav display में function में डालेंगे यह b1.author यह b1.call number मतलब piecewise हमने भेज़ दिया क्योंकि यह string s में नेना पड़ेगा क्योंकि यह भी आपका string है देखे चारेक्टर array है तो can start e में और यह simple integer है नहांने लेगे और इस percentage percentage ली करके इसको print करा दीगे यह चीज़ print हो जाएगी अब जो नाम author इसका देखेगा यह हमने array दिया हुआ है और हम display कर रहे है b1.name, b1.author b1.call number और जो हम pass कर रहे हैं तो हम simply base address पास कर रहे हैं name का और author का क्योंकि यह arrays है यह mixed call है यहाँ पर यह call by reference है call by reference है क्योंकि यह address पास हो रहे हैं और यह जो passing हो रही है call by value है यह call by address नहीं है आप यह देखिए कि एक एक करके जब भेज़ेंगे तो काफ़ी tedious हो जाएगा काम थोड़ा सा महनत बढ़ जाएगी तो बहतर यह यह रहेगा कि पूरा का पूरा structure variable आप pass कर दीजिए इसका program देखते हैं हमने यहाँ पर structure बनाया तीन चीज़े दी यहाँ पर दो यह arrays है यहाँ पर एक integer है हमने कहा कि इस B1 को उठाईए बन को initialize कर दिया यहाँ पर initialize कर दिया इसके नाम को, author को और call number को और आपने कहा कि display में हम B1 को pass कर देंगे इसका address पास कर लेगे यहाँ पर आप struct book B में ले लेंगे और B.name, B.author, B.call number से सीधा प्रिंट कर देंगे कितना आसान हो गया और कितना आपने देखा यहाँ ना तो percent दिख रहा है ना amp percent दिख रहा है कितने आसानी से pass हो गया है अब call करना है display को तो simple इस तरीके से करिए B1 और यहाँ पर अपने जब B1 initialize किया पस इसको यह जो struct book B1 किया आपको केवल इसका अच्छा एक और चीज़ इसमें देखेगा कि हमने जो structure है वो बाहर बनाया main के बाहर बनाने का मतलब यह है कि अब यह जितने भी functions में होगे इस program में उन सब को यह structure known हो जाएगा अब pointer जिस तरीके से integer के लिए हो सकता है pointer character के लिए हो सकता है इस तरीके से pointer structure के लिए भी हो सकता है इसको हम कहते है structure pointers एक program आपको बताता हूँ यहाँ पर structure है इसको बनाया हमने तीन चीज़े दी हमने कहा B1 को initialize कर दे अब हम एक structure के लिए pointer ले रहे जैसे pointer इसको structure pointer कर रहे अब हमने क्या क्या इसका address उठाया और इस PTR में डाल दिया अब B1 से अगर access करना है इसको name को तो B1.name B1.author और B1.call number यह तो हो जाएगा अगर आप इस pointer से करना चाहते हैं तो PTR arrow लगाना पड़ेगा देखें यह arrow का sign है PTR arrow PTR arrow name author and call number इस तरीके से करना पड़ेगा बस यही enter है क्योंकि इसमें arrow का sign use कर रहा है normal के लिए normal जो है उसमें तो dot से access करते हैं जहां आपने pointer से access करना शुरू किया हम arrow से access करेंगी आप देखें कि यह जो B1.name है उसमें यह store है B1.author में यह store है B1.call number में यह store है इस pointer में आपने इसका address ऐसी तो किया था M% B1 ही तो डाला था PTR में ऐसी तो डाला था अब जहां पर M% B1 है यानिके 65472 यह address PTR में पास हो जागा तो PTR के अंदर क्या आएगा यह चीज़ उठके चली जाएगी अब आप जब access करेंगे तो arrow से करेंगे इसका arrow यह, इसका arrow यह, इसका arrow यह PTR arrow लगाईगी तो चीज़ इस तरीके से आएगी क्या हम address नहीं पास कर सकते है structure variable का function में बिल्कुल पास कर सकते हैं उसका भी एक example देखिए हमने main के उपर एक structure बनाया ताकि यह सारे function को known हो जाए यह main function और display function बहार अलग-अलग है हम चाहते हैं यह structure दोनों को known हो अगर हम इस structure इसी के अंदर दे देते हैं main के अंदर तो इस main को known होता display को known नहीं होता इसलिए हमने यह structure बहार दे दिया अब हमने इस b1 को initialize कर दिया एक variable बना के structure variable को नाम दे दिया, author दे दिया, call number दे दिया हम b1 का address लेंगे amperson b1 करके और इसको pass कर देंगे इस display अब जब हम address पास कर रहें तो हमें यहाँ पर pointer लेना पड़ेगा जो कि pointer है structure pointer और हम b के साथ कैसे access करेंगे b arrow name b arrow author और b arrow call number तो यह आपका output आजएगा ध्यान अखिएगा यहाँ पर भी हम arrow use कर रहे है इसको access करने के लिए जो structure है structure book उसको हमने बाहर declare इसले किया क्योंकि दो functional अलग है दोनों access करेंगे इसे एक code देखें यहाँ पर हमने एक structure लिया बनाया बनाया बलकि a, ch, or s हमने का % you, % you, % you यानि कि address कराने की कोशिश की यहाँ पर एक variable बनाया e.e बनाया और e.a, e.ch, e.s अब देखेंगे कि अगर हम यह tc, tc, plus, plus compiler में run करेंगे तो हमारे पस कुछ इस तरीके से address आएंगे यह address कुछ भी हो सकते है जो memory है character की वो integer के बाद और float की वो character के बाद तो 18 यह हो गया integer, यहाँ से शुरू integer अब integer 2 byte की जगा लेगा तो यहाँ पर 20 चले जाएंगे, 18 और 20 में दोगा difference है और 20 से, मतलब जब इसकी तरफ आएंगे, तो यह character एक की जगा लेगा लेकिन हम अगर इस VC++ में इसी को run कराएं तो output कुछ इस तरीके से आएगा यह कोई भी number हो सकते हैं क्योंकि जो output है जो output, इसमें float यहला float character के बाद store नहीं हो सकता है बलकि इसमें 3 byte का hole आएगा character के बाद reason क्या है इसका VC++ 32 bit compiler जो है आजका तो 64 bit है लेकिन इसको समझने के तौर पे समझे इसको 64 4 की तरह आप elongate कर सकते हैं 32 bit compiler है VC++ तो यह 32 bit microprocessor के लिए generate करता है जो code है जो architecture है microprocessor का वो इस तरीके से है कि वो address के इसाब से multiple of 4 में लेता है तो VC++ compiler यह align करता है हर एक element जो आ रहा है structure का उस address के इसाब से जो multiple 4 है इसलिए तीन hole देखेंगे जो character of float के बीच में आएंगे यह थोड़ा ध्यान रखेंगा इस बाद को कुछ जो programs है वो बहुत अच्छा एक memory area का control देते हैं जैसे अगर हम किसी boot sector के content को read करना चाहते है जैसे hard disk के structure में तो byte arrangement उस structure element का वो match करना चाहिए जो arrangement है अलग-अलग field जो boot sector में है disk के तो यह hash preprocessor directory है pragma pack यह एक बहुत अच्छा तरीका है जो यह आपको देता है यह directive आपको समझाता है कि जो alignment हो packing के यह जो आप बीच में hold बन रहे हैं यह ना हो तो यह आप इनके बीच में turbo c++ क्योंकि यह कुछ feature है इसमें नहीं मिलेंगे आपको vc++ में ज़रूर मिलेंगे कैसे इस directive को यूज करना है ताकि packing करें बीच में hole न मिले यहाँ पर hash pragma pack 1 कर दिजे और यहाँ पर hash pragma pack और फिर आप जब करेंगे तो आप proper इसके memory देखेंगे जो जैसी आनी चाहिए पर देखेंगे